हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ पे जो आई टैब है, यहाँ पे जाके मेरे पुराने Group Theory और रिंग थ्योरी के वीडियोस मैंने अपलोड कर रखे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी, वहां से भी आप देख सकते हैं। इसमें मैं आज आपके सामने पढ़ाने वाला हूं conjugate element and centre of group. ये दो चीजें क्या है, आपस में कनेक्टेड है, क्योंकि पहले कॉन्जुगेट एलिमेंट का Concept आता है फिर सेंटर ऑफ ग्रुप का Concept आता है, तो दोनों हम वन बाय वन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट बात करते हैं कॉन्जुगेट एलिमेंट क्या होता है। तो let A and B the two element of a group G, then B is said to be uh, conjugate of A if there exists an element x such that B is equal to x inverse AX। तो इसका मतलब ये होता है यहाँ पे कि ग्रुप के कोई दो एलिमेंट आपस में कॉन्जुगेट करेंगे अगर उसके लिए कोई एक तीसरा एलिमेंट ग्रुप में एग्जिस्ट कर जाए और उसको हम इस तरह से लिख पाए कि B is equal to x inverse AX, है ना। तो यहाँ पे जो A और B होंगे ये दोनों एक दूसरे के क्या करेंगे, कॉन्जुगेट होंगे। अब देखिए कैसे, इसमें कॉन्जुगेट का जो नोटेशन होता है उसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। इसमें हमने एक Example लिया परमुटेशन ग्रुप का। इसमें परमुटेशन ग्रुप पे मैंने बहुत अच्छे वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, तो वो भी अगर आप चाहें तो आई पे जाके देख सकते हैं। इसमें एस थ्री हमने कोई ग्रुप लिया, हम जानते हैं इसके जो एलिमेंट होते हैं वो हमारे पास क्या होता है, आइडेंटिटी वन टू एंड वन थ्री ले लीजिए, then यहाँ पे आ जाएगा टू थ्री, then ये आएगा हमारे पास three two one and one two three, right. ये हमने इसके एलिमेंट ले लिया, क्लियर है। अब हम ये पता लगाना चाहते हैं कि मान लीजिए एक एलिमेंट हमने पकड़ा टू थ्री और हमें ये पता लगाना है कि टू थ्री किसके साथ कॉन्जुगेट कर रहा है। तो इसमें यहाँ पे हमने एक टू थ्री ले लिया। अब हम जानते हैं इसमें की कॉन्जुगेट की परिभाषा के हिसाब से क्या होता है, x inverse A x is equal to यहाँ पे बी होना चाहिए, राइट। तो हमने ये पता लगाया कि इस ए के लिए क्या कॉन्जुगेट है, तो हमने इसमें हमने ए लिया यहाँ पे टू थ्री और इसके लिए एक एलिमेंट ग्रुप का लेंगे। अब ग्रुप ये जो एस थ्री है इसका कोई भी एक एलिमेंट ले सकते हैं, है ना। तो हमने यहाँ पे एलिमेंट ले लिया वन टू थ्री या थ्री टू वन जो भी है। तो मान लीजिए मैंने थ्री टू वन ले लिया, राइट। तो इसमें यहाँ पे एक्स जो आएगा वो आएगा थ्री टू वन और इसका जो इनवर्स है वो हमारे पास क्या आएगा वन टू थ्री, राइट। जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप तो इसमें सॉल्व करेंगे यहाँ पे, अगर आप चाहो तो इसको परमुटेशन बाकायदा बना के देखो, देखो कैसे करेंगे इसको सॉल्व करना चाहो तो वन टू थ्री और ये आएगा हमारे पास टू थ्री वन एंड ये आएगा इसमें हमारे पास वन वन टू थ्री एंड ये आएगा थ्री टू एंड ये आएगा हमारे पास वन टू थ्री, then यहाँ पे जा रहा हमारे पास थ्री टू पे जा रहा एंड टू वन पे जा रहा एंड वन थ्री पे जा रहा, राइट। इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। Then इसमें यहाँ पे हम चेक करेंगे तो आपको इसकी वैल्यू कितनी आएगी, तो इसमें आप आराम से चेक कर सकते हैं। देखो यहाँ वन किस पे जा रहा है, थ्री पे जा रहा है, आप पहले ही लिख दीजिए वन टू थ्री, वन थ्री पे जा रहा, थ्री टू पे जा रहा एंड टू थ्री पे जा रहा, तो ये आ जाएगा। इसमें टू वन पे जा रहा है, वन वन पे जा रहा है एंड वन टू पे जा रहा है, ये आ जाएगा। इसमें थ्री टू पे जा रहा है, टू थ्री पे जा रहा है एंड थ्री वन पे जा रहा है, तो इसमें वन आ जाएगा। और इसको चेक करेंगे तो इसमें यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, वन थ्री।
तो इसका मतलब ये हुआ कि ये यहां पे क्या करेगा, सुनिए, कॉन्जुगेट करेगा। इसका मतलब टू थ्री जो होगा वो वन थ्री के साथ क्या करेगा, कॉन्जुगेट करेगा। तो इस तरह से यहां पे हम देख सकते हैं कौन एलिमेंट किसके साथ कॉन्जुगेट कर रहा है। एक और Example लेते हैं, सुनिए यहाँ पे ये S4 का Example है कि मान लीजिए S4, अब S4 में कितने एलिमेंट होंगे इसको लिखना भारी है क्योंकि S4 के अंदर 4 factorial element that is 24 element होते हैं, लिखना मुश्किल है। पर मैंने यहाँ पे एक एलिमेंट लिया, मुझे देखना है कि ये कोई एलिमेंट ए है, इसके साथ इसका जो Conjugate Elements होगा वो क्या होगा। तो मैंने दो एलिमेंट ले लिए थ्री फोर एंड, क्योंकि थ्री फोर का इनवर्स खुद का खुद ही होता है, तो ये आ जाएगा हमारे पास एक्स इनवर्स ए एक्स लिया और इसको हम सॉल्व करें और मान लीजिए बी आ रहा है ना, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास ये आ जाएगा, मतलब ये एलिमेंट जो है, मतलब ये जो एलिमेंट है ये इसके साथ क्या करेगा, कॉन्जुगेट करेगा, राइट। तो ये एलिमेंट एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, कॉन्जुगेट करते हैं। अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये जो दोनों एलिमेंट है, मतलब three three four two one जो होगा, ये थ्री टू वन फोर को Conjugate Elements होगा और ये एस फोर में होगा, ये ए फोर में नहीं होगा। इसका कारण ये है कि जो एलिमेंट ए और बी है, अगर ये ए ए फोर में जा रहा है तो ये ए फोर में करेगा, अगर ये एस फोर में जा रहा है तो ये एस फोर में करेगा। पर इसमें हम जानते हैं कि ये जो दोनों थ्री फोर है, थ्री फोर है, ये हमारे पास ओड परमुटेशन है और ओड परमुटेशन है जो ए फोर में नहीं जाएगा। इसका मतलब ये जो ए और बी एलिमेंट है ये कॉन्जुगेट करेंगे, वो एस फोर में करेंगे, वो ए फोर में नहीं करेंगे। ये ध्यान देने की जरूरत है। तो इसमें यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं कि जो एस फोर है, है ना, मतलब ये जो थ्री फोर है ये ए फोर में नहीं जाएगा। इसका मतलब ये एलिमेंट ए और बी है, ये कॉन्जुगेट नहीं होंगे ए फोर के अंदर, पर कॉन्जुगेट होंगे एस फोर में। ये ध्यान देने की जरूरत है, एस फोर में कॉन्जुगेट होंगे पर ए फोर में नहीं होंगे। इसमें आगे बढ़ते हैं, एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट Concept है और ये Concept जो है ये साइलोस थ्योरम में यूज होने वाला है। बहुत काम आ, का Concept है कि order of all conjugate element are same, और जब भी जितने भी Conjugate Elements होते हैं अगर वो एक दूसरे के साथ कॉन्जुगेट करते हैं तो उनका ऑर्डर जो होता है वो सेम होता है। <clears throat> तो इसमें यहाँ पे बात करेंगे एस थ्री के अंदर कि मान लीजिए ये एस थ्री हमारे पास ग्रुप है जिसके एलिमेंट ये अभी मैंने आपके सामने बताया था, तो इसके अंदर जो सेम ऑर्डर के, मतलब देख लीजिए टू टू ऑर्डर के कितने एलिमेंट है, तो आप देख रहे हो टू टू ऑर्डर के हमारे पास ये थ्री एलिमेंट है, है ना। तो ये जो एलिमेंट होंगे ये सेम ऑर्डर के हैं, तो सुनिए एक क्लास में जाएंगे, और ये जो एलिमेंट है ये सेम है, मतलब ये एक क्लास में जाएंगे, मतलब ये आपस में कॉन्जुगेट करेंगे और ये आपस में कॉन्जुगेट करेंगे। कभी ऐसा कभी नहीं मिलेगा आपको कि अगर ए एलिमेंट ए बी के साथ कॉन्जुगेट कर रहा है और इसका ऑर्डर ये ये है और ये ऐसा मिल जाए आपके पास, ऐसा कभी नहीं मिलेगा, राइट, कि टू ऑर्डर का एलिमेंट थ्री ऑर्डर के साथ कॉन्जुगेट हो रहा है ना, सेम ऑर्डर का एलिमेंट सेम ऑर्डर के साथ कॉन्जुगेट होता है। This is very important. अब स्टूडेंट बात करते हैं कॉन्जुगेट क्लास। तो मैंने अभी आपके सामने बताया था कि सेम ऑर्डर का एलिमेंट सेम ऑर्डर के साथ कॉन्जुगेट करता है, तो जो भी एलिमेंट जिसके साथ कॉन्जुगेट करता है वो उसकी क्लास में होता है और उसको बोलते हैं हम कॉन्जुगेट क्लास, है ना। ध्यान देने की जरूरत है, मैंने अभी आपके सामने बताया था, मैंने अभी आपके सामने बताया था कि जो टू ऑर्डर के एलिमेंट है ये आपस में कॉन्जुगेट होंगे और ये थ्री ऑर्डर के एलिमेंट है ये आपस में कॉन्जुगेट होंगे। तो ये जो टू ऑर्डर के एलिमेंट होंगे ये एक क्लास होगा और ये इसका एक क्लास होगा, तो इसको ये इसकी कॉन्जुगेट क्लास होगी और इसकी कॉन्जुगेट क्लास एक होगी, है ना। कि जो जो एलिमेंट आपस में जो कॉन्जुगेट कर रहे हैं उनके जो वो, वो जो एलिमेंट होते हैं वो एक क्लास में जाएंगे, राइट। तो उसको बोलते हैं हम कॉन्जुगेट क्लास। सो स्टूडेंट कॉन्जुगेट क्लास को समझिए। Let A be the element of group G, then set of all conjugate element of A in G is said to be conjugate class of A in G. मतलब मान लीजिए कोई एक एलिमेंट A है, वो ग्रुप के जिन जिन एलिमेंट के साथ कॉन्जुगेट करता है उन सभी का जो सेट होता है वो कॉन्जुगेट क्लास होता है। फॉर Example मान लीजिए मैंने एक एलिमेंट लिया यहाँ पे S3 का वन टू। अब हम जानते हैं कि जो वन टू एलिमेंट है ये तीन एलिमेंट के साथ कॉन्जुगेट कर सकता है, एक तो खुद के साथ करेगा, एक वन थ्री के साथ करेगा, और एक मैंने अभी आपके सामने बताया था कि कोई भी एलिमेंट सेम ऑर्डर के एलिमेंट के साथ कॉन्जुगेट करता है, तो इस वन टू की क्लास के अंदर ये तीनों एलिमेंट आएंगे क्योंकि इन तीन के अलावा किसी और के साथ कॉन्जुगेट नहीं हो सकता, राइट। तो कॉन्जुगेट क्लास ऑफ एलिमेंट होता है यहाँ पे, तो इस एलिमेंट की कॉन्जुगेट क्लास में ये तीनों आएंगे। सो, अब एक और Example दे सकते हैं यहाँ पे, जैसे थ्री ऑर्डर के एलिमेंट है तो ये one two three three order का एलिमेंट है, तो भैया थ्री ऑर्डर का एलिमेंट थ्री ऑर्डर के एलिमेंट के साथ ही कॉन्जुगेट करेगा, तो इसकी क्लास में दो एलिमेंट आएंगे क्योंकि एस थ्री में थ्री ऑर्डर के टू एलिमेंट होते हैं, राइट। तो यहाँ पे ये, ये आएगा। अब बात करते हैं स्टूडेंट सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट। तो सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट का मतलब क्या होता है? Let A be element of group G and if conjugate class of A contain only one element. अगर किसी भी, मैंने अभी आपके सामने बोला था कि एस थ्री के अंदर टू ऑर्डर के एलिमेंट थ्री होते हैं, तो किसी भी एलिमेंट की टू ऑर्डर के एलिमेंट की जो क्लास होती है उसमें मिनिमम थ्री एलिमेंट होंगे, राइट। क्यों? क्योंकि जितने वो सभी उन एलिमेंट के साथ क्या करेगा, वो कॉन्जुगेट करेगा। पर अगर किसी एलिमेंट की कॉन्जुगेट क्लास के अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट हो, उसके अलावा दूसरा एलिमेंट ना हो, तो वो होता है सेल्फ कॉन्जुगेट, क्योंकि वो किस सिर्फ एक एलिमेंट के साथ कॉन्जुगेट कर रहा है और वो खुद का खुद ही है, है ना। तो वो हमारे पास क्या होता है स्टूडेंट, सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट होता है। तो इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं यहाँ पे, आ, मतलब सो स्टूडेंट यहाँ पे we know that class of A is equal to, हमारे पास डेफिनेशन होती है x inverse A x such that x belongs to G. If A is self conjugate element then class of A is equal to A is equal to x inverse A x such that uh, for all x belongs to G. मतलब अल्टीमेटली uh, होता क्या, मैंने अभी आपके सामने डेफिनेशन दी थी कि x inverse A x is equal to B, तो हम बोलते हैं कि ए जो होता है वो बी का कॉन्जुगेट होता है। पर अगर मैं मान लीजिए एक एलिमेंट को लूं यहाँ पे और उसको सिंपली सॉल्व करूं और वापस ए आ जाए, मतलब ये खुद ही खुद के साथ क्या हो रहा है, सेल्फ कॉन्जुगेट हो रहा है, मतलब कॉन्जुगेट हो रहा है, तो ये हमारे पास क्या होता है, सेल्फ कॉन्जुगेट होता है। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। यहाँ पे पहले हम बी लेते थे, अब यहाँ पे वापस ए ही लेंगे। अगर ऐसा होता है तो ये हमारे पास सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट कहलाता है। तब ये जो ए एलिमेंट होगा ये हमारे पास क्या होगा, सेल्फ कॉन्जुगेट होता है। और स्टूडेंट किसी भी ग्रुप के अंदर आइडेंटिटी जो होता है वो हमेशा सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट होता है, क्योंकि वो खुद ही खुद के साथ कम्यूट करता है। सो स्टूडेंट एक और ग्रुप लेते हैं हम यहाँ पे, क्वाटरनियन ग्रुप। हम जानते हैं क्वाटरनियन ग्रुप के अंदर plus minus one, plus minus iota, plus minus j, plus minus k इतने एलिमेंट होते हैं, और यहाँ पे सिर्फ दो एलिमेंट ऐसे होते हैं जो सेल्फ कॉन्जुगेट होते हैं, वो होते हैं वन एंड माइनस वन, क्योंकि one and minus one group के सभी एलिमेंट के साथ क्या करते हैं, कम्यूट करते हैं और वो सेल्फ कॉन्जुगेट होते हैं, राइट। तो ये वन और माइनस वन यहाँ पे क्या होता है, सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट होता है। So student centre of group का मतलब क्या होता है, the set Z G of all self conjugate element of G is called as centre of group. Student मतलब क्या होता है, अभी मैंने आपको बोला था कि सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट, राइट, और मैंने आपको बोला था कि सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट के अंदर नॉर्मली वो एलिमेंट जो खुद खुद के साथ क्या कर जाए, कॉन्जुगेट कर जाए, तो वो सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट होता है। तो वो सभी एलिमेंट जो खुद खुद के साथ कॉन्जुगेट हो रहे हैं उसका जो सेट होता है वो हमारे पास Center Of A Group होता है। जैसे मैं मान मैंने अभी आपके सामने बताया था कि ये जो एलिमेंट, ये हमारे पास क्वाटरनियन ग्रुप है, इसके अंदर दो एलिमेंट आ रहे हैं जो सेल्फ कॉन्जुगेट होते हैं, तो इसका जो वन एन माइनस वन होगा, इसमें वन एन माइनस वन होगा, ये इसका सेंटर ऑफ ग्रुप होगा, किसका, Q8 का। मतलब Q8 का अगर सेंटर की बात करें तो वन एन माइनस वन आएगा, है ना। तो कहने का मतलब ये होता है कि जितने भी हमारे पास सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट होते हैं किसी ग्रुप के, उसका जो सेट होता है वो हमारे पास क्या होता है, सेंटर ऑफ ग्रुप होता है। सो सेंटर ऑफ ग्रुप को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, Z G is equal to A belongs to G such that A X is equal to X A for all X belongs to G. कुछ Example ले लेते हैं, जैसे अगर बाई चांस कोई भी ग्रुप अबिलियन है, अगर कोई भी ग्रुप अबिलियन तो उसका हर एलिमेंट क्या करेगा, हर दूसरे एलिमेंट के साथ क्या करेगा, कम्यूट करेगा। तो वहां पे हर एलिमेंट जो होता है वो सेल्फ कॉन्जुगेट होता है, तो पूरा का पूरा जो ग्रुप होगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा, सेंटर हो जाएगा। तो Z G is equal to G बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है स्टूडेंट कि अगर कोई भी ग्रुप अबिलियन है तो वो उसका सेट, उसका हर एलिमेंट जो होगा वो सेल्फ कॉन्जुगेट होता है और वो पूरा का पूरा सेंटर के बराबर हो जाता है। सेम क्वाटरनियन ग्रुप के बारे में भी आप मैंने बताया आपको कि क्वाटरनियन ग्रुप के अंदर सिर्फ दो एलिमेंट होते हैं जो सेल्फ कॉन्जुगेट होते हैं, इसके सेंटर के अंदर सिर्फ दो एलिमेंट जाएंगे, that is one and minus one. इसी तरह से हम एस थ्री की बात करें तो एस थ्री ग्रुप के अंदर मैंने आपको बोला था कि ये टू ऑर्डर के एलिमेंट है, है ना, तो ये इनकी जो क्लास होगी उसमें तीनों एलिमेंट आएंगे। थ्री ऑर्डर के एलिमेंट में दो एलिमेंट होते हैं, इसकी क्लास में दो एलिमेंट आएंगे। तो यहाँ पे ऐसा कोई एलिमेंट नहीं है जो खुद के खुद के साथ कॉन्जुगेट हो रहा है, सिर्फ आइडेंटिटी के अलावा, राइट। आइडेंटिटी एलिमेंट जो होगा वो खुद के सेल्फ कॉन्जुगेट एलिमेंट होगा, तो यहाँ पे जो इसका सेंटर होगा उसमें सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट जाता है। और हम जानते हैं कि जो एस थ्री होता है वो नॉन अबिलियन ग्रुप होता है, तो हम यहाँ पे पूरा एस थ्री के बराबर तो नहीं होगा सेंटर, पर यहाँ पे सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट ही है जो कि इसके साथ कम्यूट कर रहा है, तो सिर्फ इसके सेंटर में आइडेंटिटी एलिमेंट जाएगा। हाँ देखो, सेंटर अगर कोई ग्रुप नॉन अबिलियन है तो उसके सेंटर में आइडेंटिटी के अलावा और भी एलिमेंट हो सकते हैं, जैसे कि मैंने क्वाटरनियन ग्रुप का Example लिया था, तो Q8 के अंदर नॉन अबिलियन ग्रुप है, पर वहां पे दो एलिमेंट जो आ रहे थे वो सेंटर में जा रहे थे। और यहाँ पे हम इजीली देख सकते हैं कि आ, कोई भी एलिमेंट एक दूसरे के साथ कम्यूट नहीं कर रहा। देखो अगर वन टू को वन थ्री से ले तो ये कम्यूट नहीं कर रहा, तो हम ऐसे भी देख सकते हैं क्योंकि अबिलियन के अंदर हम देखते हैं कि A X is equal to A X is equal to X से होना चाहिए, राइट, पर वो नहीं हो रहा, राइट। तो ये हमारे पास क्या कर रहे हैं, कम्यूट नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब यहाँ पे ये आ, पूरा जो है ये अब ग्रुप जो होगा ये सेंटर के बराबर नहीं होगा, यहाँ पे सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट ही होगा। सो हम कुछ Example लेते हैं सेंटर के। सबसे पहले मैं Example लेता हूँ डी हाइड्रल ग्रुप। इस पर मैंने अभी तक यूट्यूब वीडियो अपलोड नहीं किया, बहुत जल्दी मैं इस पर अपलोड करने वाला हूँ। इसमें डी एन जो ग्रुप होता है इसके अंदर मैं आपको बताना चाहता हूं कि डी वन के अंदर हमारे पास सिर्फ एक एलिमेंट होता है, राइट, एंड डी टू के अंदर हमारे पास चार एलिमेंट होते हैं, एंड डी थ्री के हमारे पास सिक्स एलिमेंट होते हैं, राइट। हम जानते हैं कि पांच और पांच से जितने भी छोटे ऑर्डर के ग्रुप होते हैं वो सब अबिलियन होते हैं। तो इसमें D one and D two जो होता है वो अबिलियन ग्रुप होता है। तो यहां पे बताना चाहता हूं कि अगर n greater than equal to three है तब यहां पे हमारे पास सेंटर का अलग Concept होता है। बाकी इससे छोटे जितने भी ग्रुप होंगे, मान लीजिए डी वन की बात करें तो यहां पे इसका जो सेंटर होगा डी वन का वो पूरा का पूरा ग्रुप हो जाता है, है ना, क्योंकि अबिलियन ग्रुप होगा। और डी टू की बात करें तो यहां पे भी ये पूरा का पूरा ग्रुप हो जाएगा। पर सुन डी थ्री डी फोर की बात करें तो यहां पे Concept स्टार्ट हो जाता है। अगर डी थ्री की बात करें तो एन यहाँ पे ऑड है, थ्री में ऑड होगा, तो उस वाले केस में सिर्फ हमारे पास आइडेंटिटी एलिमेंट जाएगा। मतलब अगर बात करूं मैं Z D three की, तो यहाँ पे सिर्फ हमारे पास एक एलिमेंट आएगा, है ना, वो हमारे पास क्या होगा, आइडेंटिटी होगा, राइट। अगर हम बात करें डी फोर, अगर मैं बात करूं जेड डी फोर, तो जेड डी फोर के अंदर अब यहाँ पे जब एन इवन है तब यहाँ पे दो एलिमेंट होते हैं, एक तो आइडेंटिटी होता है और एक बी एन बाई टू। तो यहाँ पे अगर एन की वैल्यू में फोर रखूं तो बी स्क्वायर होगा। तो यहाँ पे इसके जो एलिमेंट होंगे वो क्या होंगे, आइडेंटिटी एंड बी स्क्वायर। इसमें ये दो एलिमेंट जो होते हैं ये सेंटर में जाते हैं। इसी टाइप से अगर मैं बात करूं जेड फाइव की, डी फाइव की, तो इसमें यहाँ पे अगेन आइडेंटिटी आ जाएगा, राइट। और अगर मैं जेड डी सिक्स की बात करूं तो इसमें यहाँ पे हमारे पास जो एलिमेंट आएगा वो क्या आएगा, identity and B cube, right. तो इस तरह से हम यहाँ पता कर सकते हैं कि सेंटर में कौन कौन से एलिमेंट आएंगे। इसी टाइप से हम बात करें यहाँ पे स्टूडेंट अल्टरनेटिंग ग्रुप के बारे में। सबसे पहले मैं आपको एस एन ग्रुप के बारे में बताता हूँ, फिर मैं आपको ए एन ग्रुप के बारे में बताऊंगा। सो स्टूडेंट बात करेंगे परमुटेशन ग्रुप के बारे में। G is equal to S N और इसको हम सिमेट्रिक ग्रुप या परमुटेशन ग्रुप बोलते हैं। एस वन का जो ऑर्डर होता है वो वन होता है, एस टू का ऑर्डर जो होता है वो टू होता है। हम जानते हैं वन और टू ऑर्डर के जितने भी ग्रुप होते हैं वो सब अबिलियन होते हैं। तो अगर हम बात करें जेड ऑफ एस वन, तो सुनिए पूरा एस वन के बराबर होगा। जेड ऑफ एस टू की बात करें तो सुनिए पूरा एस टू के बराबर होगा। पर सुन जेड ऑफ एस थ्री की बात करें तो हम जानते हैं जब भी हमारे पास इसका जो ऑर्डर है वो सिक्स है तो ये नॉन अबिलियन ग्रुप होता है एस थ्री वैसे भी, तो उस वाले केस में इसके जो आइडेंट इसका जो सेंटर होता है वो हमेशा आइडेंटिटी एलिमेंट के बराबर होता है। तो यहाँ पे सिर्फ एक ही एलिमेंट होगा आइडेंटिटी, और जेड इस एस थ्री से बड़े जितने भी ग्रुप होंगे उन सभी के सेंटर में हमेशा सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। सो स्टूडेंट बात करेंगे हम ऑल्टरनेटिंग ग्रुप के बारे में। अगर यहाँ पे बात करें ए वन, तो हम जानते हैं कि सेंटर ऑफ ए वन जो होगा उसमें एक एलिमेंट आएगा, तो ये पूरा ए वन के बराबर होगा। इसमें ए टू जो होता है ऑल्टरनेटिंग ग्रुप, इसके अंदर हमारे पास जो एलिमेंट होते हैं वो सिर्फ हमारे पास वन होता है, तो ये भी हमारे पास खुद का खुद ही हो जाएगा, राइट। पर स्टूडेंट बात करें जेड ऑफ ए थ्री, और हम जानते हैं ए थ्री के अंदर हमारे पास जो एलिमेंट होते हैं वो थ्री फैक्टोरियल बाई टू मतलब सिक्स बाई टू मतलब थ्री एलिमेंट होते हैं, और थ्री एलिमेंट का जो ग्रुप होता है वो अबिलियन होता है, तो पूरा का पूरा सेंटर इस ग्रुप के बराबर हो जाएगा, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। पर जैसे हम ए फोर की बात करेंगे तो स्टूडेंट ए फोर के अंदर हमारे पास जो एलिमेंट होते हैं वो हमारे पास फोर फैक्टोरियल बाई टू मतलब बारह एलिमेंट होते हैं, और ये हमारे पास एक नॉन अबिलियन ग्रुप होता है, तो इसका जो सेंटर होता है वो पूरा ए फोर के बराबर ना होकर यहाँ पे आइडेंटिटी के बराबर होता है। मतलब ये कहने का मतलब, और ए फोर के अलावा ए फोर से बड़े जितने भी हमारे पास होंगे ए फाइव ए सिक्स, इन सब में सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट इसके सेंटर में जाता है। अब बात करते हैं स्टूडेंट क्लिन्स फोर ग्रुप। हम जानते हैं क्लिन्स फोर ग्रुप जो होता है इसमें सब एलिमेंट सेल्फ इनवर्स होते हैं, और ये जो ग्रुप होता है ये एक अबिलियन ग्रुप होता है, तो इसमें इसका जो सेंटर होगा वो पूरा खुद ग्रुप के बराबर होगा, मतलब के फोर पूरा का पूरा जो होगा वो उसके सेंटर के बराबर होगा। इसी टाइप से स्टूडेंट बात करेंगे Z M into Z N, इसमें ये टाइप के जो ग्रुप होते हैं ये सब हमारे पास अबिलियन होते हैं, और अगर अबिलियन ग्रुप है तो ये पूरा का पूरा इसके सेंटर के बराबर होता है। और इसमें एक और चीज बताना चाहता हूं कि अगर एम और एन का जीसीडी अगर वन है तो ये हमारे पास साइक्लिक ग्रुप भी हो जाता है। अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है जो कि सेंटर पे पूछी जाती है कि किसी भी ग्रुप का सेंटर जो होता है वो हमेशा उसका नॉर्मल सब ग्रुप होता है, और उस नॉर्मल सब ग्रुप पे मैंने बहुत अच्छा यूट्यूब वीडियो अपलोड कर रखा है, प्लीज आप आई पे जाके देख लीजिए, और लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, वहां से भी जाके आप देख सकता है। तो इसमें यहाँ पे क्या होता है, आपको ये प्रूव करना है कि जो जेड जी है वो इसका नॉर्मल सब ग्रुप होता है जी का। तो सबसे पहले हम ये प्रूव करेंगे कि जेड जी जो है वो सब ग्रुप है, है ना, जी का सब ग्रुप है। फिर हम बात करेंगे कि इसका क्या है, नॉर्मल सब ग्रुप है। तो सब ग्रुप के लिए प्रूव करने के लिए हमें ये प्रूव करना होता है कि अगर दो एलिमेंट अगर दो एलिमेंट अगर जी में है, मान लीजिए दो एलिमेंट अगर जेड जी में है, A and B belongs to Z G, तो अगर हम ये प्रूव कर दें कि ए बी इनवर्स भी जेड जी में चला जाए तो हमारा काम खत्म हो जाएगा, राइट। हमें यही प्रूव करना है ना, तो ये प्रूव कर देंगे तो हम ये प्रूव कर देंगे कि ये जेड जी जो है ये क्या है, सब ग्रुप है। तो सुनिए यहाँ पे हम दो एलिमेंट लेंगे जेड वन जेड टू, है ना, और हम जानते हैं सेंटर की डेफिनेशन ये होती है, सुन A belongs to G such that A X is equal to X है, राइट, सेल्फ Conjugate Elements वाली डेफिनेशन, राइट, है ना। तो हम सबसे पहले प्रूव करेंगे कि जेड जी जी का क्या है, सब ग्रुप है। तो हमने दो एलिमेंट लिए Z one and Z two जो कि सेंटर के एलिमेंट है, राइट। अब हम ये प्रूव करेंगे कि यहाँ पे Z one Z two inverse, हम ये प्रूव करेंगे कि Z one Z two inverse भी क्या आ जाएगा, जेड जी में जाएगा, राइट। हमें ये सिद्ध करना है इसके अंदर, क्लियर। अब स्टूडेंट अगर जेड वन और जेड टू जेड जी में है तो बाय डेफिनेशन हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, है ना, Z one X X Z two, और जेड टू अगर जेड जी में है तो बाय डेफिनेशन हम लिख सकते हैं Z two X X Z two for all X belongs to G. अब हम क्या करते हैं सुन, इसको पकड़ते हैं, राइट। हमने क्या लिया, Z two X is equal to X Z two belongs to G. अब हमने क्या करा सुन, जेड टू इनवर्स को दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया, राइट। अगर देखो सुनो, मैं आपको वापस समझाता हूँ सुन, मैंने यहाँ पे क्या करा, देखो सुनो मेरी बात, ये आ गया Z two X is equal to X Z two. अब हमने क्या करा है सुन, यहाँ पे जेड टू इनवर्स, मैंने क्या करा, जेड टू इनवर्स को दोनों तरफ क्या कर दिया मैंने, मल्टीप्लाई कर दिया, है ना, इधर भी मल्टीप्लाई कर दिया, इधर भी मल्टीप्लाई कर दिया। Z two inverse is equal to ये आएगा हमारे पास जेड टू इनवर्स एंड ये आएगा हमारे पास जेड टू इनवर्स, राइट। अब ये अंदर गया तो हम जानते हैं Z two inverse Z two जो होगा ये आइडेंटिटी हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास एक्स जेड टू इनवर्स हो जाएगा इज इक्वल टू, इसमें ये आएगा हमारे पास जेड टू इनवर्स एंड ये हमारे पास जेड टू इनवर्स हो रहा था, तो ये हमारे पास एक्स आ जाएगा। तो आप देख रहे हो स्टूडेंट कि हम जानते हैं कि Z one X is equal to X Z one होता है, तो जेड वन जेड जी में जाता है। अब यहाँ पे जेड टू इनवर्स जो होगा वो जेड जी में चला जाएगा, है ना। अब देखो अगर जेड टू जेड जी में है तो जेड टू इनवर्स भी जेड टू में है, आ, मतलब जेड जी में। अब हमने अब हमें प्रूव करना है कि Z one Z two inverse जो है वो जेड जी में, अगर हम ये प्रूव कर देंगे तो हमारा काम खत्म हो जाएगा। तो इसमें हमें ये प्रूव करना है कि Z one Z two inverse Z G में, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, ये लेते हैं ना। हमने क्या लिया, Z one Z two inverse X is equal to, मैंने इसको यहां से लेके चलूंगा एंड देन इसको प्रूव करूंगा, राइट। तो ये Z1 है, इसमें मैं इसको ऐसे लेके चल रहा हूं। अगर मैंने ये प्रूव कर दिया कि Z1 Z2 inverse X is equal to X Z1 Z2 inverse, तो हम ये सिद्ध कर देंगे कि Z1 Z2 inverse होगा वो ZG में जाएगा, राइट। तो हम यहाँ पे इसको लेके चलते हैं, राइट। तो इसमें मैंने क्या करा, Z1 Z2 inverse मैंने ऐसा लिख दिया, Z2 इनवर्स X ये लिख दिया। इसमें चूंकि ये हमारे पास बाय डेफिनेशन हम जानते हैं कि इसको हम लिख सकते हैं X Z2 inverse, right. और x z two inverse लिया तो इसमें हम लिख सकते हैं इसको z one x into z two inverse. और सुन ये भी हमारे पास चूंकि z one का एलिमेंट है तो ये कॉन्जुगेट होगा, है ना, तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं z one into Z two inverse. अभी हमने प्रूव कर दिया कि X Z one Z two inverse सुनिए इसके बराबर हो गया, और जब इसके बराबर हो गया इसका मतलब ये जो एलिमेंट होगा Z one Z two inverse सुनिए जेड जी में चला जाएगा, मतलब ये हमारे पास क्या हो जाएगा, सब ग्रुप हो जाएगा। यहां से अभी सिर्फ ये सिद्ध हुआ कि जेड जी जो है वो जी का सब ग्रुप है। अब हमें ये प्रूव करना है कि ये हमारे पास क्या है, नॉर्मल सब ग्रुप है। तो हमें नॉर्मल सब ग्रुप की डेफिनेशन को यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। अब हम ये प्रूव करेंगे कि now we have to show that Z G is normal sub group of G, then let X belongs to G and Z belongs to Z G. तो अ, अगर हम ये प्रूव कर दें कि X Z X inverse Z G में जा रहा है, तो हम ये प्रूव कर देंगे कि जेड जी हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, नॉर्मल सब ग्रुप होगा। तो इसमें हम एक्स जेड एक्स इनवर्स लेते हैं। अब चूंकि हम जानते हैं, अगर मैं इसको यहाँ पे लूँ स्टूडेंट एक्स जेड एक्स इनवर्स अगर मैं इसको लूँ तो स्टूडेंट बाय डेफिनेशन हम जानते हैं सेंटर की डेफिनेशन सब इसको लिख सकते हैं जेड एक्स एक्स इनवर्स हो जाएगा। और सुन हम जानते हैं एक्स एक्स इनवर्स क्या होता है, हमारे पास आइडेंटिटी जेड आ जाएगा, और हम जानते हैं कि ये जेड जो होगा ये किसमें जाएगा, जेड जी में जाएगा, मतलब ये पूरा का पूरा एलिमेंट जो होगा वो जेड जी में जा रहा है। अगर ये जेड जी में जा रहा है इसका मतलब ये हमारे पास क्या हो जाएगा, सेंटर में चला जाएगा। मतलब हमारे पास ये प्रूव कर दिया कि एक्स जेड एक्स इनवर्स हमारे पास क्या चला जाएगा, जेड जी में चला जाएगा। अगर ये जेड जी में चला गया तो ये जेड जी जो होगा हमारे पास क्या हो जाएगा, नॉर्मल सब ग्रुप होगा। तो इस तरह से यहाँ पे हम इजीली प्रूव कर सकते हैं कि जेड जी जो होगा वो जी का क्या होगा, नॉर्मल सब ग्रुप होगा। So student thank you so much for watching me. और मैं आपको बता दूं कि मॉडर्न अलजेब्रा पे कुछ टॉपिक बाकी रह गए थे, जैसे कि क्लास इक्वेशन है, सेंटर है, कॉन्जुगेट एलिमेंट है, then dihedral group है, साइलोस थ्योरम है, कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स रिंग थ्योरम में बाकी है। तो ये सब टॉपिक्स मैं आपको वन बाय वन कवर कराने वाला हूं, तो बने रहिए मेरे साथ ऐसे वीडियोस के लिए। और लास्ट में मेरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं, सुनिए पूरा Group Theory की प्लेलिस्ट है जहां पर मैंने पूरा, अ, ring theory and, uh, group theory सब समझा रखा है। और सुनिए मेरे नए चैनल की प्लेलिस्ट है जहां पर मैं GATE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अपलोड कर रहा हूं और बहुत ही हेल्पफुल है, इसमें जरूर आप देखिए। और CSIR NET के लिए जनरल एप्टीट्यूड की प्लेलिस्ट भी आप देख सकते हैं। और ये मेरा नया चैनल है, इसको जरूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching me, bye bye.